Electoral Bond की जानकारी देने से जुड़े केस में State Bank of India, SBI की याचिका पर सुमवार को Supreme Court में सुनवाई हुई SBI ने कोर्ट से कहा, बॉन्ड से जुड़ी जानकारी देने में हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके लिए कुछ समय चाहिए इस पर CJI DY चंद्रचूर ने पूछा, पिछली सुनवाई 15 फरवरी से अब तक 26 दिनों में आपने क्या किया करीब 40 मिनट की सुनवाई के बाद Supreme Court की पांच जजों की समविधान पीठ ने कहा, SBI 12 मार्च तक सारी जानकारी का खुलासा करे Election Commission सारी जानकारी को इकठा कर 15 मार्च शाम पांच बजे तक इसे वेब साइट पर पबलिश करे